हेलो बच्चों, शीतकालीन अवकाश गृह कार्य में आज हमारा विषय है हिंदी कक्षा चार और दिनांक है आज 8 जनवरी 2021 शुक्रवार। पहला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित चित्रों को देखकर उनके दो दो समान अर्थ वाले शब्द, पर्यायवाची शब्द लिखो। जैसे पहला चित्र एक टीचर का दिया गया है तो उनका पर्यायवाची होगा शिक्षक या अध्यापक। दूसरा चित्र है वृक्ष का, पेड़ और वृक्ष। तीसरा चित्र हमें दिया गया है सूरज का, इसका पर्यायवाची होगा सूरज और सूर्य। और चौथा चित्र हमारा है चाँद का, चाँद और चंद्रमा, इसके पर्यायवाची शब्द होंगे। दूसरा प्रश्न हमारा है कि चित्र की सहायता से एक छोटी सी कविता लिखिए। आपको दिखा, एक प्राकृतिक दृश्य दिखाया गया है, आपको इस दृश्य को देखकर एक कहानी बना, एक कविता बनानी है। सुंदर रूप इस धरा का, आंचल जिसका नीला आकाश, पर्वत जिसका ऊँचा मस्तक, उस पर चाँद, सूरज की बिंदियों का ताज। नदियों झरनों से झलकता यौवन, सतरंगी पुष्प लताओं ने किया श्रृंगार, खेत खलिहानों में लहराती फ़सलें, बिखराती मंद मंद मुस्कान। तो इस तरह से आप भी कोई भी कविता बना सकते हैं। हेलो बच्चों, शीतकालीन अवकाश गृह कार्य में आज हमारा विषय है गणित, कक्षा चार और दिनांक है आठ जनवरी 2021 शुक्रवार। पहली गतिविधि है, एक संतुलित आहार में भोजन के सभी घटक पर्याप्त मात्रा में शामिल होते हैं और यह भिन्न लोगों के लिए अलग होता है। यहाँ बढ़ते बच्चों के लिए संतुलित आहार के लिए पाई चार्ट दिया गया है। देखिए पाई चार्ट में जो ये वाला कलर है, डार्क येलो कलर है, यह फल और सब्जियों के लिए है। दूसरा ऑरेंज कलर अनाज व खाद्यान्न के लिए है और जो ये रेड कलर है ये वसा व चीनी के लिए है। ग्रीन कलर अंडे व दाल के लिए है और जो येलो कलर है ये दुग्ध उत्पाद के लिए यानी कि दूध से बनी चीज़ों के लिए है। अब क्या करना है, उपरोक्त आहार को मात्रा की आवश्यकता के अनुसार बढ़ते क्रम में व्यवस्थित करें। बढ़ते क्रम में मतलब सबसे पहले सबसे कम मात्रा वाला आएगा कि जो हमें सबसे कम मात्रा में चाहिए, तो वसा व चीनी जो हमें सबसे कम मात्रा में चाहिए, तो यहाँ हम लिखेंगे वसा व चीनी। इसके बाद दूसरा हमारा है जो हमें कम मात्रा में चाहिए होगा दुग्ध उत्पाद, दुग्ध उत्पाद। इसके बाद तीसरा जो हमारा पदार्थ होगा वह होगा अंडे व दालें, अंडे व दालें। इसके बाद हम लिखेंगे तीसरा जो ऑरेंज कलर में है अनाज व खाद्यान्न, अनाज व खाद्यान्न।
और जो सबसे ज़्यादा मात्रा में हमें चाहिए वो होंगी फल और सब्जियाँ। इस तरह से हम इनको बढ़ते क्रम में लिखेंगे। दूसरी गतिविधि है कि पर्याप्त मात्रा में भोजन के सभी अवयवों के साथ अपने लिए दोपहर के भोजन की थाली का चित्र बनाइए। आपको अपनी दोपहर की थाली का चित्र बनाना है, जिसमें आपको सभी तरह के पोषक तत्वों को शामिल करना है। जैसे आपने रखे चावल, दाल, ठीक है, और चपाती, आपने सैलेड में रखे हैं खीरे, गाजर, शलगम और मूली, ये सभी आपने सैलेड में रखे हुए हैं। इसके अलावा आप दही वगैरह या लस्सी वगैरह शामिल कर सकते हैं अपने। इस तरह से आप अपनी थाली बनाएँगे। तीसरी गतिविधि हमारी होगी हल करें क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा। देखिए नौ गुना छः, नौ छिक चौवन, यहाँ पर लिखेंगे हम चौवन। आगे हम पूरा करते हैं बीस गुना क्वेश्चन मार्क है यहाँ पर साठ है तो बीस गुना तीन यहाँ पर साठ आएगा। ऐसे ही पाँच को किस चीज़ से गुना करेंगे साठ आएगा, यहाँ पर बारह से गुना करेंगे बारह पंजे साठ आएगा। इसी तरह से फिर बारह गुना बीस तो यहाँ पर उत्तर होगा दो सौ चालीस। अस्सी को हम किससे गुना करेंगे कि दो सौ चालीस आएगा तो इसका उत्तर होगा तीन। पचास में क्या जोड़ेंगे कि अस्सी हो जाएगा, तो देखिए पचास में छब्बीस जोड़ देंगे तो ये आएगा अस्सी बन जाएगा। और छब्बीस लाने के लिए दो को किससे गुना करेंगे, तो छब्बीस तेरह से दो को गुना करेंगे तो छब्बीस आ जाएगा। तो इस तरह से हम क्वेश्चन मार्क के स्थान पर उनके वैल्यूज़ लिखेंगे।